हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका डॉक्टर दोस्त डॉक्टर वैभव प्रताप सिंह और मैं आप लोगों का वेलकम करता हूं हमारे चैनल Friendly Doctor पे। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो एक टेस्ट है Pregnant Women के लिए जिसका नाम होता है tiffa. मैं सोच सकता हूं कि काफ़ी लोग इस टेस्ट से वाकिफ भी होंगे, काफ़ी लोग टेस्ट करा भी चुके होंगे। तो आज हम इस टेस्ट की इंपॉर्टेंस को डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, इसके तरह तरह के नाम होते हैं, जो TIFFA Scan के बहुत सारे नाम होते हैं। एक पहला नाम होता है level 2 Scan, दूसरा होता है Anomaly Scan, क्योंकि हम इसमें बच्चे में जो जो एनामली विसंगतियां हो सकती हैं वो पिक करते हैं। और tiffa की एक फुल फॉर्म होती है जिसका मतलब होता है targeted imaging for fetal anomalies, यानी कि जो बच्चे की एनामलीज होती हैं उसको पिक करने के लिए टारगेटेड अप्रोच करा जाता है, टारगेटेड ultrasound किया जाता है। इसी टेस्ट को बोलते हैं TIFFA Scan. तो दोस्तों, सबसे कंफ्यूजन होता है कि कौन सा सही टाइम है TIFFA Scan का। तो 16 हफ्ते से लेके 23 हफ्ते की जब pregnancy होती है, ठीक है, तो ये बेस्ट टाइम होता है। जब आपको 16वां हफ्ते से लेके 23वां हफ्ता चल रहा हो तो उसके बीच में स्कैन करा लेना चाहिए। 16 हफ्ते से पहले इसलिए नहीं कराया जाता है कि सारे ऑर्गन्स पूरी तरह से डेवलप कर रहे होते हैं उस टाइम, ऑल्दो मोस्ट कर चुके होते हैं, बट ultrasound पे देखने के लिए मिनिमम 16 हफ्ते के बाद ये ऑब्जर्व किया गया है, 16-17 वीक्स पे सारे ऑर्गन्स प्रॉपरली दिखने लग जाते हैं ultrasound में। 23 वीक्स के बियॉन्ड मैं क्यों बोल रहा हूँ अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि जो इंडिया में एमटीपी है, यानी कि मान लीजिए आपके बच्चे में प्रॉब्लम थी, कोई मेजर प्रॉब्लम थी और उसका जो जीवन यापन अगर वो पैदा हो जाएगा तो हेल्दी लाइफ अपनी बियर नहीं कर पाएगा, जिंदगी अच्छे से नहीं जी पाएगा, कुछ प्रॉब्लम होगी, कुछ अपाहिज रहेगा। तो उसके लिए इंडिया में जो एमटीपी है, अगर मान लीजिए हो गया अनफॉर्चुनेटली, तो उसको अगर टर्मिनेट करना है, अबॉर्शन कराना है, तो 24 वीक्स लीगली इंडिया में लिमिट है एमटीपी कराने की। तो इसके पहले ही हम लोग को एमटीपी कराना चाहिए। ऑल्दो इसके बियॉन्ड भी there are options, there are ways, कुछ तरीके होते हैं लीगली जिस पे हम अबॉर्शन करा सकते हैं, बट मोटा मोटा मान के चलें 24 हफ्ते के पहले इंडिया में एमटीपी लीगल है। तो दोस्तों, इसको टेस्ट जो होता है TIFFA Scan कुछ नहीं होता है, ये एक ultrasound का टेस्ट होता है, ultrasound मशीन के द्वारा किया जाता है, ultrasound रूम में किया जाता है और थोड़ा सा ये लेंदी टेस्ट होता है, काफी बड़ा होता है, काफी टाइम टेकिंग होता है, क्योंकि इसमें बहुत सारे पैरामीटर्स स्टडी किए जाते हैं। ये समझ लीजिए बच्चों को पूरा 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 बच्चे का एनालिसिस हो जाता है, तो इसलिए टाइम टेकिंग होता है। मतलब 15 मिनट से लेके ये 1 घंटा 1.5 घंटा तक भी चल सकता है और कई बार हो सकता है आपको 2-3 दिन भी आना के बाद भी आना पड़े, कई बार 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 बुलाना पड़े। ये डिपेंड करता है बच्चे की पोजीशन पे, बच्चा मूव कितना कर रहा है, डॉक्टर की एक्सपर्टीज पे, तो बहुत सारे वेरिएबल्स होते हैं। और मैं आपको ये जानकारी दे दूं कि जो ultrasound होता है वो टोटली हार्मलेस होता है, इसलिए जो TIFFA Scan है वो टोटली हार्मलेस है, इससे बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हम लोग कितनी भी बार ultrasound या tiffa टेस्ट करा सकते हैं, कोई समस्या नहीं रहेगी।
तो दोस्तों, जैसे मैं पहले बता रहा था कि इसमें टेस्ट में किया क्या जाता है, तो इसमें कैसे हम लोग बच्चे की विसंगति पकड़ते हैं। तो सबसे पहले तो बच्चे को हेड से लेके टो तक, यानी कि बच्चा का ये हेड है और ये नीचे का पैर का रीजन है, पूरा पूरा ऊपर से लेके नीचे तक स्कैन किया जाता है। इसमें बच्चे का ब्रेन देखते हैं, ब्रेन में अंदर के स्ट्रक्चर्स देखते हैं, कहीं ब्रेन में पानी तो नहीं भरा है, सारे जो ब्रेन के स्ट्रक्चर्स हैं वो प्रॉपरली डेवलप हो रहे हैं कि नहीं, ये सारी चीजें देखी जाती हैं। गले का स्कैन किया जाता है, गले की हड्डी में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है कि यहाँ पे गले के रीजन में कोई फोड़ा तो नहीं निकल रहा है। ये सब कॉमन प्रॉब्लम होती हैं, कंजेनिटल प्रॉब्लम्स होती हैं जो बच्चे में होती हैं। कई बार ब्रेन डेवलप ही नहीं होता, हेड डेवलप ही नहीं होता है, तो ये सब भी पिक हो जाएगा। छाती स्टडी किया जाता है, चेस्ट, चेस्ट में आपका हार्ट देखा जाता है और दोनों फेफड़े देखे जाते हैं कि लंग्स ठीक हैं कि नहीं, कोई पानी तो नहीं इकट्ठा हो रहा है, हार्ट में हमारे चैम्बर्स जो होते हैं वो प्रॉपरली डेवलप हो रहे हैं कि नहीं, हार्ट में कोई प्रॉब्लम तो नहीं। हार्ट की जो प्रॉब्लम होती है वो बहुत कॉमन होती है, मतलब it is very common congenital problem, तो हार्ट को भी अच्छे से देखना होता है। फिर उसके बाद एब्डोमेन में हम लोग देखते हैं, उसमें स्टमक देखते हैं, लिवर भी दिख जाता है, गॉल ब्लैडर दिखता है, किडनीज भी दिखते हैं, किडनीज में सूजन तो नहीं है ये पता चलता है। किडनी में सूजन होना या सिस्ट होना बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है बच्चों में, कंजेनिटल प्रॉब्लम काफ़ी कॉमन है। फिर उसकी इंटेस्टाइन स्टडी किया जाता है और साथ ही साथ पेशाब का यूरो जो थैली होती है वो भी देखी जाती है। फिर उसके बाद लिम्स, हेड टू टो पूरा करना है, तो ये सब होने के बाद फिर दोनों हाथ, दोनों पैर, हाथ की हड्डियां, ये प्रॉपर स्टडी किया जाता है कि सब डेवलप्ड है कि नहीं। स्पाइन जो रीढ़ की हड्डी होती है उसको भी स्टडी किया जाता है, ये रीढ़ की हड्डी है, इसको भी स्टडी किया जाता है। रीढ़ की हड्डी से भी काफी प्रॉब्लम, कॉमन प्रॉब्लम होती है। कई बार रीढ़ की हड्डी के रीजन से एक फोड़ा निकल के आ जाता है, न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट बोलते हैं, जो काफी कॉमन है। तो ये सारी प्रॉब्लम हम लोग स्टडी कर लेंगे इसमें। उसके अलावा और भी बहुत सारी चीजें तो बच्चे में हमने स्टडी कर लिया। बच्चे के अलावा माँ के कुछ पैरामीटर्स होते हैं और बच्चे के ही कुछ पैरामीटर्स होते हैं जो हम लोग इस टेस्ट में स्टडी करें। एक तो बच्चे की पोजीशन क्या है, मतलब कई बार आपने अगर पहले ना ultrasound कराया हो तो आपको ट्विंस होता है, आपको पता भी नहीं रहता है, तो ये भी पता चल जाएगा कि बच्चा सिंगल है कि डबल है। उसके बाद सर्विक्स जो होता है, जो बच्चेदानी के नीचे का जो इलाका होता है उसको सर्विक्स बोलते हैं, ठीक है। ये सर्विक्स कहीं डायलेट तो नहीं हो रहा है, अगर ये सर्विक्स डायलेट हो जाएगा तो प्रीटर्म डिलीवरी यानी कि समय के पहले डिलीवरी हो जाएगी। हमारा सर्विक्स की क्या कंडीशन है, क्या स्टेटस है, क्या वो बच्चे का जो वेट है आगे वो हैंडल कर पाएगा कि नहीं। उसके बाद placenta, placenta की पोजीशन चेक किया जाता है कि placenta बहुत ज़्यादा नीचे तो नहीं है या फिर कहीं हमारा पेशाब की थैली में placenta तो नहीं जा रहा है, उसको अबट तो नहीं कर रहा है, तो ये placenta की प्रॉब्लम भी स्टडी की जाती है। साथ ही साथ amniotic fluid देखा जाता है, इस पर मैं पहले वीडियो भी बना चुका हूँ। amniotic fluid बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है बच्चे के ग्रोथ के लिए, तो इसको भी स्टडी किया जाता है कि इसकी मात्रा प्रॉपर है कि नहीं बच्चे को ग्रो करने का अलाउ करने के लिए, और बहुत कम amniotic fluid जिसको बोलते हैं ओलिगोहाइड्रेमनियोस, या बहुत ज्यादा amniotic fluid यानी कि पॉली, ज्यादा यानी कि पॉली, पॉलीहाइड्रेमनियोस, ये दोनों ही जो प्रॉब्लम होती है, फ्लूइड का कम होना और फ्लूइड का ज्यादा होना भी कंजेनाइटल बच्चे में कंजेनाइटल प्रॉब्लम का एक इनडायरेक्ट इशारा हो सकती है, ठीक है। तो ये भी जानकारी होना बहुत जरूरी है। उसके अलावा अम्बिलिकल कॉर्ड, अम्बिलिकल कॉर्ड के माध्यम से बच्चे को ब्लड फ्लो जाता है, तो बच्चे का ब्लड फ्लो कैसा है ये भी जानकारी इस टेस्ट में हम लोग देते हैं। तो दोस्तों ये है, ये वूम है, गर्भाशय है, ये अंदर फीटस है, ये ultrasound है, और ये हम लोग ऐसे इस ऐसे करके मतलब इमेज आ जाती है, है ना। ये एक्चुअल में बच्चा है, ये ultrasound उसकी कॉरस्पॉन्डिंग ultrasound इमेज है। तो ये हेड है, ये स्पाइन है, ये आर्म्स हैं, ठीक है, ये लोअर लिम्स हैं, ये फुट का इलाका है। तो इस प्रकार से पूरा सब पूरा बच्चा हम लोग स्टडी कर सकते हैं। तो वैसे तो मैं बोलूंगा कि ऑलमोस्ट अगर आप अफोर्ड कर सकें तो TIFFA टेस्ट करा लेना चाहिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट है। उसके बाद आप थोड़ा निश्चिंत भी हो सकते हैं कि बच्चे में कंजेनाइटल प्रॉब्लम नहीं है। बट कुछ कुछ केसेस में तो बहुत हेविली रिकमेंडेड है, रिकमेंडेड है। सबसे पहले तो अगर एज जो वुमेन है, जो Pregnant Women है, उसकी एज अगर थर्टी के ऊपर है तो ये देखा गया है कि तीस साल से अधिक उम्र अगर है माँ की तो बच्चे में थोड़ा सा विसंगति या एक कंजेनाइटल प्रॉब्लम होने की टेंडेंसी थोड़ा सा अधिक रहती है। तो ऐसे फीमेल्स में बहुत स्ट्रांगली रिकमेंड किया जाता है कि टेस्ट करा लेना चाहिए। दूसरा, अगर आपको फैमिली हिस्ट्री है या पिछले बच्चे में या आपके किसी रिलेटिव को जो ब्लड रिलेशंस होते हैं को अगर फैमिली हिस्ट्री है बच्चे में कंजेनाइटल प्रॉब्लम की, तो आपको ये टेस्ट जरूर कराना चाहिए। प्रीवियस pregnancy जो मैं अभी बता रहा था, या आपको बहुत ज्यादा एंजाइटी है कि मेरा बच्चा स्वस्थ है कि नहीं, ठीक है कि नहीं, सारे ऑर्गन डेवलप हो रहे हैं कि नहीं, तो ये टेस्ट करा के आप थोड़ा सा टेंशन फ्री हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम लोग TIFFA के बारे में, TIFFA टेस्ट के बारे में डिस्कस कर रहे थे। तो इसमें ये, ये भी जो रिसर्च किया गया है कि सिर्फ चालीस परसेंट ही फीटल एनामली को डिटेक्ट कर पाता है, बाकी बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं जो इस टेस्ट में नहीं पिक करती। यूजुअली जो मेजर प्रॉब्लम्स होती हैं वो मोटा मोटा इस टेस्ट में पिक हो जाती हैं। बहुत बड़ी जो समस्या है जिससे बच्चा को आगे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, बहुत स्ट्रेस रहेगा उसका, मतलब सर्वाइव करना ही मुश्किल होगा, तो वो पिक हो जाती हैं। बट जो रिसर्च में पाया गया सिर्फ forty percent, up to forty percent, near about forty percent fetal anomaly इस टेस्ट से पिक हो जाती है। और इस टेस्ट की जो सेंसिटिविटी होती है वो भी काफी वेरिएबल है, प्लस माइनस है, बहुत सारे पैरामीटर्स हैं, टेस्ट कहाँ पे हो रहा है, बच्चे क्या पोजीशन थी, बच्चा मूव कर रहा था कि नहीं, ultrasound इक्विपमेंट कैसा था, करने वाला ultrasound करने वाला कैसा था, तो बहुत सारे पैरामीटर्स हैं जो उसके जिसकी वजह से रिजल्ट चेंज हो सकता है। इसको जो मैंने बोला कि जो इसका जो 40 परसेंट ही पिक कर रहा था उसको बढ़ाने के लिए क्या किया जाए कि हम लोग चाहते हैं कि सारी प्रॉब्लम पिक हो, तो उसके साथ ब्लड के टेस्ट होते हैं, ट्रिपल मार्कर या क्वाड्रुपल मार्कर, दोनों नियर अबाउट एक जैसे टेस्ट होते हैं और रिजल्ट भी नियर अबाउट एक जैसा होता है। तो ये ब्लड के टेस्ट होते हैं। इस टेस्ट, इन टेस्ट के माध्यम से ही पता चलता है कि मतलब डाउन सिंड्रोम या कोई और क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटी की क्या कितना परसेंट रिस्क है। तो दोनों कोरोबोरेट कर देंगे। अगर आपका TIFFA भी नॉर्मल है, ये भी नॉर्मल है, तो चांसेस है कि बच्चा आपका नॉर्मल ही रहेगा। उसके अलावा अगर हम लोग को इस अपना TIFFA Scan में कुछ पॉजिटिव आ रहा है या कुछ बॉर्डर लाइन रिजल्ट आ रहे हैं कि प्लस माइनस हो सकता है, मान लीजिए किडनी में स्वेलिंग, थोड़ी सी स्वेलिंग है, चार पांच एम एम की ही सूजन आई है किडनी में, ठीक है, तो ये बॉर्डर लाइन हो गया कि मतलब बहुत ज्यादा भी नहीं है और नॉर्मल भी नहीं है। तो अगर ऐसी दुविधा हो जाती है तो और अन्य टेस्ट हैं, एक तो ये तो करा ही लिया अपने ब्लड का, एक होता है नॉन इन्वेजिव प्रीनेटल टेस्टिंग, जिसको एनआईपीटी टेस्ट बोलते हैं, ठीक है। ये ब्लड के नॉन इन्वेजिव यानी कि ब्लड के थ्रू ले लिया जाता है, उसमें जो बच्चे के जो डीएनए होता है जो माँ के ब्लड में ट्रैवल कर रहा होता है, माँ के ब्लड में बच्चा डीएनए ट्रैवल कर रहा होता है, उसको एक्सट्रैक्ट करके उसको स्टडी कर लेते हैं कि कोई इसमें क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटी तो नहीं है। और लास्ट में एमनियोसेंटेसिस एक टेस्ट होता है जो मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ, जिसमें जो बच्चे चारों तरफ amniotic fluid होता है, उस amniotic fluid में बच्चे के जो सेल्स होते हैं, एमनियोटिक सेल्स होते हैं, बच्चे के द्वारा जो निकाले गए सेल्स होते हैं बहुत रिच होते हैं, तो इस टेस्ट को स्टडी कर लिया जाएगा और उससे भी आइडिया लग जाएगा कि कोई क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटी है कि नहीं। ये सब टेस्ट तब करने चाहिए जब tiffa पॉजिटिव है या कोई और एविडेंस हमको मिल रहा है या बहुत ही हाई रिस्क pregnancy है, तो एमनियोसेंटेसिस टेस्ट करना चाहिए। दोस्तों एक और टेस्ट होता है फीटल इकोकार्डियोग्राफी, इसमें बच्चे का हार्ट के बारे में स्टडी किया जाता है। इसका जो बेस्ट टाइम होता है वो होता है 24 वीक्स, जो 24 हफ्ते की pregnancy है तो उसके आसपास ये करा लेना चाहिए, 23 से 25 हफ्ते के बीच में फीटल इको कराना चाहिए अगर हाई रिस्क pregnancy है या tiffa में कुछ दिख रहा था कि बच्चे में भी प्रॉब्लम हो सकती थी या क्वाड्रुपल मार्कर या ट्रिपल मार्कर में कुछ आया है प्रॉब्लम, तो फीटल इकोकार्डियोग्राफी भी एक टेस्ट है, सप्लीमेंट्री टेस्ट है, tiffa के बाद ये भी किया जा सकता है। ये कुछ इकोकार्डियोग्राफी की इमेजेस हैं, इसमें हार्ट को, ये हार्ट है बच्चे का, हार्ट को स्टडी किया जा रहा है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको आज का टॉपिक बहुत पसंद आया होगा। Stay healthy, stay happy, keep your baby safe. Thank you.